हालो और वेलकम फ्रेंट्स, स्वागत करता हूँ आपका Microsoft Access सीखने की इस सीरीज में और आज का ये वीडियो hours को calculate करने के लिए है तो इस वीडियो को ध्यान से देखते रहिए और वीडियो खतम होने तक आपको ज़रूर पता लग जाएगा और पर time in है तो इसे date and time data type रखा है और time out को रखा है हमने date and time data type अब view पे कर देना है click directly मैं view पे click करता हूँ तो ये इस तरीके से देख रहा है मैंने यहां कुछ date and time भी enter कर रखा है आप देख सकते हैं अब क्या करता हूँ यहां पे create पे चलता हूँ और एक query बनाता है हम तो query design पे चलते है date and time data type हमने रखा है आपको मालूम ही है यहां से इसको drag करके यहां पे लेकिया यह यहां पर add करवाने के बाद ड्रेक करके यहां पे लेकिया गए अब चुकी hours calculate कर रहे हैं हम तो यहां लिख देता हूँ मैं total h h यहां यहां लिखा total h और यहां colon लगा यह colon लगाने के बाद हमें क्या करना है यहां पर हमें लिखना है date div ठीक है तो यह लिखा हमने date div और date div लिखने के बाद यहां पे square bracket बनाया हमने और square bracket भी बनाने के पहले हम क्या करते हैं आपको याद होगा ठीक है second को calculate करने के लिए हम s keyword का use करते थे और जब हमें घंटे को calculate करना है तो हम यहां पर h keyword का use करेंगे तो यहां पर h use किया हमने comma दिया और comma देने के बाद time in ले लिया यहां पर यहां से ले सकते हैं या फिर यहां पर आपको लिखना होगा square bracket में time in तो यह लिख दिया आपने time in और comma दिया अअप फिर यहां पर square bracket में ही लिखना होगा आपको time out तो यह लिखा आमने time out ओके अब यह दोनों ही लिख लेने के बाद bracket को close करें और close करने के बाद ok प्रेस करें और ok प्रेस करने के बाद यहां से run पर click कर सकते हैं आप तो यह देखिए, यहाँ पर देख सकते हैं, कि 7 से 12 के बीच 5 आवर्स होते हैं, ठीक है, अब कही कही दिक्कत क्या आ रही है students को, कि वो क्या कर रहा है न, यहाँ पर मालीजे एक ही तारीक है मालीजे, और यहाँ पर भी एक ही तारीक ले रहा हूँ है, अब मालीजे यहाँ प लेके 8 का time ठीक है या फिर 7 से लेके 5 बजे तक का time तो यहाँ पर माली यह 5 लिग दिया हमने अब यहाँ पर क्या होगा यहाँ पर आंसर रॉंग हो जाएगा यहाँ पर देखे माइनस 2 गंटे आने लगा problem क्या है कि access यह समझता है कि एक दिन में 24 गंटे होते हैं ठीक है तो वो 24 बजेगा ठीक है ऐसा नहीं कि 12 बजेगा फिर 1 बजेगा 2 बजेगा ऐसा नहीं होगा 12 के बद 13 बजेगा 14 बजेगा 15 बजेगा इस तरह से चलेगा तो अगर यहाँ पर 17 में बजा देता हूँ देखिए यहाँ पर मैं करके दिखाता हूँ आपको यहाँ पर 17 बजा रह हूँ और थैंक यू फॉर वाचिंग